लगातार फिछले कुछ दिनों से देश में तवाम कंपनिया कर रही है जिनका खुलासा लगातार हो रहा है हमारी भी कोशिश यूँ स्कैम्स और प्रॉट्स के जरीए यही है कि हम लगातार इस सीरीज में और आने वाले भी एपिसोड्स में इस तरह की कंपनियों के बारे मे और जानकारिया आप तक पहुचाते रहे ताकि आप आगार है और आपकी जीवन भई की जमापुंजी जो है वो खामोखा यूहीं आप गवाना बैटे बहाल इस खासकार कर में आज के लिए इतना ही मुझे रवी जी को दीजे इजाज़त नमस्कार क्या प्रॉड में फसा है आपका पैसा क्या स्कैम में उल्शी है आपकी रकाव नमस्कार मैं हूँ रवी नथानी दोंट वेट फॉर लॉंगर पीरिड विवाजी तो वर टाइम बाग प्रेस में चला जाएगा और आप कुछ नहीं कर पाएंगे क्या आपके साथ भी किसी कंप्री ने किया है धोका कंपनी को बोने बॉस्ट इस इस लिमिट यू आपके मैं मनी बैक कंप्लेंडी के मेरे पैसे बैंक क्या आपके में बाग पाइब पाइब कर दो झाल झाल खराश के दो दिश्किया दौरे पर के जिवाल, मोडी के विकास, मौडल का लेंगे जार साथ नमस्कार लेमन न्यूज में आप सबका बहुत-बहुत स्वागत है, मैं हूँ सुश्मिता सेंग मुख्य चुनाव आयुक्त वियस संपत ने लोकसभा की चुनावी तारीखों का एलान कर दिया है तारीखों का एलान के साथ ही देशभर में आदर्श आचार संगिता लागू हो गई है यानि सरकार अब कोई नया बिल पेश नहीं कर सकेगी देशभर में 949 में 7 अप्रेल से 12 माई तक लोकसभा चुनाव कराये जाएंगे वहीं 16 माई को वोटों की गिंती की जाएगी महराश में 10, 17 और 24 को वोटी को चुनाव आयोग ने लोकसभा चुनाव की तारिखों का एलान कर दिया है इसे लेकर दिल्ली में हुई चुनाव आयोग की प्रेस कॉन्फरेंस में मुख्य चुनाव आयोग वी एस संपत ने तारिखों और तयारियों का एलान किया है संपत ने कहा है कि लोकसभा चुनाव के साथ तीन राज्यो आंदरप्रदेश, ओरीशा और सिक्किम में विधान सभा चुनाव भी होंगे लोकसभा चुनाव की तारिकों का एलान होने के साथ ही आचार सहिता भी लागू करती गई किन किन राज्यों में किस तरह से चुनाव होंगे आईए उसमेर एक नज़र डालते हैं इस पुरे चुनाव में कुल नव दौर में होगा मतदान साथ अपरेल को पहले दौर का मतदान नव अपरेल को दूसरे दौर का मतदान दस अपरेल को तीसरे दौर का मतदान दिली में 10 सेपरेल को मत दान, राजिस्थान में 17 और 24 एपरेल को मत दान महराश्ट में 10, 17 और 24 अपरेल को मददान यूपी बिहार में 10, 17, 24, 30 अपरेल और 7 और 12 मई को मददान यूपी बिहार में 6 चरणों में होंगे चुनाओ बंजाब, तमिलनाडू, गुजरात में 30 अपरेल को मददान बश्चिम बंगाल में 17, 24, 30 अपरेल, 7 और 12 मई को मददान तुरक्षा तैयारियों के लिए राज्चियों के साथ मैठा के चुनाओ के लिए मौसम का भी ध्यान रखताओ परिक्षाओ को ध्यान में रखकर चुनाओ की तारीक है नए मददाता 9 मार्च तक वोटर लिस्ट में नाम दे सकते हैं वोटर लिस्ट के लिए 9 लाख शिविर लगेंगे इस बार एक लाख से जादा मददान केंद्र होंगे मददान केंद्रों पर मूल्बूल सुविधाय होंगी EBM से ही मददान होगा अध से चुनावी आचार सहिता लगने Photo Water Slip में मददान केंद्र की जानकारी होगी मददाता के घर भेजी जाएगी Photo Water Slip मददाताओं को जागरू करने के लिए परेवेक्षप मनी पावर का इस्तमाल रोगने के लिए सक्त कदम काले धन के इस्तमाल पर कड़ी नजर रहेगी चुनाव में खर्च पर कड़ी नजर रहेगी दिल्श के 80 करोड 40 लाग मददाता वोट डालेंगे पिछले चुनाव के बाद पौने 10 करोड नए मददाता बनेंगे चुनाव कर्च की सीमा 40 लाग रुपए ही थी जबकि 2009 में चुनाव कर्च की सीमा 25 लाग रुपए थी 2009 के लोगसभाद चुनाव 16 एपरेल से 13 मई के बीच हुए थे पिछले लोगसभाद चुनाव पांच चरणों में हुए थे मौजूदा लोगसभा की मियाद 31 मई को खत्म हो रही है यूरो रिपोर्ट लेमन नीज तुस चुनाव आयोत वियस संपत ने दिल्ली में प्रस कॉन्फरेंस की जिसमें लोगसभा चुनावों की तारीकों का ऐलान किया गया और क्या कुछ नरदेश दियें हैं वियस संपत ने आये रहता डसली में सिव छिव पोल दजी गाड़ ठियादा की अविश फिर्ड पोलडें, थ affair उंश संपत य耿ने तो परLY अरॉम ट उर्ट वॉर्ट ऑ्र युवर्ट एप्र ऑ्रव जे जए उर डेलेद संपत आद ठी टर्म युवर्र ज्ड आवर्ली घॉ The 5th poll day will be on 17th April, covering 13 states and union territories and 122 parliamentary constituencies. The next 6th poll day shall be on 24th April, covering 12 states and 117 parliamentary constituencies. 7th poll day shall be on 30th April, covering 9 states and 89 parliamentary constituencies. 8th poll day shall be on 7th May, covering 7 states and 64 parliamentary constituencies. The last one being 9th poll day shall be on 12th May, covering 3 states and 41 parliamentary constituencies. Therefore, in 9 poll days, we will be covering 543 parliamentary constituencies and respective assembly constituencies in those 3 states, as also we have a few by-elections to state assemblies in different states. All these will go to the polls on the same date as the respective parliamentary constituencies. Counting for all these shall take place on 16th May, Friday, it is expected, counting will be over in a single day. Maverashtra will have 3 poll days, 10th April, 17th April, 24th April, I have already mentioned to you counting for all parliamentary constituencies, general election to state assemblies and by-elections to all the state assembly constituencies, all these will go along with respective parliamentary constituencies on the same day as per the same schedule. For all these, counting shall be had on 16th May. Now, by way of conclusion, on the occasion of the 16th Lok Sabay elections, the Commission reassures the nation of its solemn resolve and deep commitment to fulfill its constitutional mandate to conduct free, fair and credible elections. The Commission exhorts the 11 million-plus election machinery to dedicate themselves to the tasks associated with the conduct of elections as a sacred duty. The Commission appeals to all stakeholders, and in particular the political parties and candidates, to uphold the peerless democratic traditions of the nation by maintaining high standards of political discourse and fair play in the course of their election campaign. Finally, the Commission would make an earnest, fervent appeal to all voters to reinforce the democratic ethos of the nation by turning up at polling stations and exercising their right to vote in an informed and informed manner. сколько will include? For all the immigration districts of the university and the university of the nation and the Americans and the citizens of the country are working at the university of the nation by working on the earth. महाराष्टा थोड़ा दूज है, खुश तक ते ऐसे हैं, जैसे मुसल्मान हैं, माइनॉरिटीज हैं, दलिट्स हैं, अदिवसी हैं, इनको थोड़ा फास्ट ट्रेक के उपर ग्रोथ करनी की देगे महिंग गांधी से खास बाची, देखिए सिर्फ ले मन्योजबर, बुधवार शाम 6 बजे और राद 11 बजे क्या फ्रॉड में फसा है आपका पैसा? क्या स्कैम में उल्चू है आपकी रकव? नमस्कार, मैं हूँ रवी रथानी, दोंट वेट पॉर लॉंगर पीरिड विपाजी तो वह टाइम बाफ प्रेस में चला जाएगा और आप कुछ नहीं कर पाएगे क्या आपके साथ भी, किसी कमजी ने किया है धोखा कंपनी को बुने बॉस्ट इस इस लिमिट, यू हब तो गिल मैं मनी बैक, कंजी ने अमें के कंप्लेंड दी के मेरे पैसे बैंक ने लूट लिये है हमारी पूरी टीम इस चीज को इन्वेस्टिगेड कर रही है, एक एक पन्ना पर रही समय का तॉर्चर तो सभी सहते हैं, पर सिखते वहीं जो समय के साथ बहते हैं जब तारे और टेरो का कनेक्शन हो, तो हर कार्ड कुछ कहता है, मेरे यानि क्रिस्टीना साइक्या के साथ देखिए तारे टेरो एंड टिप्स हर रोज 11 News पर प्रिकिबाद स्वागत आपका, आम आदनी पार्टी के सयोज़क, अर्विंद के जिवाल, लोग सभाचुनाब के लिए खुब जोर शोर से जुट गए हैं और आल जिसी सिलसले में के जिवाल, नरीन मोदी के गड़ गुजरात के चार दिवसिये दोरे पर हैं के जिवाल के साथ मनीश्य सोधिया, संडर सिंग भी हैं, के जिवाल इन चार दिवों में मोदी के किये विकास को पर्खेंगे, के जिवाल अपना पचार एहंदबाद से भुच तक करेंगे, छे मार्च या निकल के जिवाल भुच से राचकोर्ट तक रोप्शो करेंगे, साथ मार्च को राचकोर्ट से एहंदबाद जाएंगे और फिर आज मार्च को एहंदबाद में रैली को संबोरत करेंगे पिछले लोकसभा चुनावों में कॉंग्रिस का गर्ष साबित होई मुंबई के खिल्ले को फिर से बचाने के लिए कॉंग्रिस उपाध्यक शाहूल गांधी आज महराश के दो दिवसिया दोरे पर हैं मुंबई की मूल निवासी रहे कोली समाच के लोगों के साथ शेमाच को अन्हेरी के वर्सोवा बीच पर अपनी चुनावी चौपाल लगाने वाले हैं अभी तक कोली मतदाता कॉंग्रिस से दूर ही रहे हैं लेकिन कोली मतदाताओं को अपने पाले में कीचने की कॉंग्रिस केस पहले दूसरे राजश्यतिक दलो को चौका दिया है राजशाकरी और नितिन गटकरी की मुलाकात के बाद महायूती में दरार आती नजर आ रही है शिव सेना के पक्षप्रमुक उधव ठाकरे ने ये धमकी दे डाली है कि अगर मन से महायूती से जुड़ी तो वे महायूती छोड़ देंगे क्या टूटेगी महायूती? क्या महायूती में शामिल होंगे राज? उधव की नाराजगी से क्या भाजपा को होगा बड़ा नुकसान? महाराष्ट नवनिर्मान सेना के अध्यक्ष राज ठाकरे से भाजपा के पूर्वराष्ट अध्यक्ष नितिन गटकरी की मुलाकात से खफाज शिव सेना अध्यक्ष उधव ठाकरे ने भाजपा के साथ गटबंधन तोड़ने की धमकी दे दी है उन्होंने भाजपा के वरिष्ट नेताओं से गटकरी द्वारा सूबे के वोटरों में भरम की स्तिती निर्मान करने पर नाराजगी भी व्यक्ती है दोनों नेताओं के बीच करीब दो घंटे चली मुलकात की खबर से उद्धवठाकरे नाराज हो गए है उनकी नाराजगी की जानकारी मिलते ही भाजपा प्रदेश अध्यक्ष देवेंद्र फड़नवीस देर रात उन्हें मनाने के लिए मातुश्री बंगले पर पहुँचे बताया जाता है कि उद्धवठाकरे ने दो टूक लहजे में भाजपा से कहा कि गटकरी कभी शरत पवार की प्रशंसा करके और कभी राजपाकरे के साथ मंच साजा करके महायूती के वोटरों को ब्रमित करने का जो काम कर रहे है वो फौरन बंद करे वरना उन्हें भाजपा के साथ गटबंदन तोडने को मजबूर होना पड़ेगा शिवसेना राजसबा सदस्य एवं प्रवक्ता संजे राउत ने उधव ठाकरे के नाराज होने की पुष्टी करते हुए कहा है कि महायूती में यदि राज ठाकरे या फिर शरत पवार को शामिल किया जाता है तो उसका ततकाल असर दिखाई देगा उन्होंने साफ साफ शब्दों में कहा कि महायूती में राज ठाकरे की कोई जरूरत नहीं है राउत ने कहा कि शिवसेना से मराठी वोटरों को तोड़ने की हिम्मत किसी भी दल में नहीं 2014 में होने वाले लोगसभाद चुनाव में महायूती, कॉंग्रेस और NCP गटबंधन को पराजित करके सूबे की 48 में से कम से कम 40 सीटे जीतेगी शिवसेना प्रवक्ता ने भाजपा को याद दिलाया कि शरत पवार का विरोत किये जाने की वज़ह से ही महायूती में निर्दलिय सांसद राजुशेट्टी और पस्टी महराष्ट के प्रभाव शाली नेता महादेव जानकर जैसे लोग शामिल हुए है अब ऐसे में यदि भाजपा की और से कोई गलती होती है तो उसका बड़ा नुकसान भाजपा को उठाना पड़ सकता है ब्यूरो रिपोर्ट लेमन निउस प्रवक्ता नीलम गोरे पहुची हुई है विधान बवन विधान परिशत का अभी-अभी इन्होंने नामंकन दाखिल किया बहुत सुविक्षा आपको क्या मैसुस करें है एक तो बन में बहुत एक सकून है कि पक्षय प्रमुग जो है उदोस आप ठाकरे उन्होंने फिर मुझे तिसरी बार विधान परिशत में आने का संदीद यह मोका दिया है लेकिन बहुत दूख होता है मैं चार दिन से जबसे मेरे उम्मीदवारी गोशित हुई है हर रोज मैं अतिश्योक्ती नहीं करूँगी एक्जागरेशन नहीं करूँगी मैं बाला साब के ठाकरे उनके फोटो के सामने आके मैं यही सवाल पूछती हूँ कि साब आप अगर होते तो आप क्या कहते थे उसके बारे में हर रोज मेरे डायरी में लिखती हूँ क्योंकि बाला साब जी ने हर बार मुझे आशिरवात दिया था और हर बार ये भी पूछा था कि आपको और अच्छा काम करना है तो लेकिन फैर दो साब उनकी जो जगा है वो अच्छी तरीके से निभा रहे है फिर भी बाला साब जी को जो स्मृती है वो हमारे मन में अमर है हमेशा रहेगी और महाराष्ट में जो ब्रष्टाचार हो रहे हैं हिसानों के बहुत बड़े सवाल है महिलाओं पर अत्याचार हो रही है ये काम करने के लिए मुझे बार-बार महसुस होता है कि विधान सभा में हमारा स्पष्ट बहुमत नहीं है क्योंकि जो मराठी छोड़ के वोटर है उसमें कुछ लोग तो हमको वोट करते है लेकिन कुछ लोगों को अभी भी लगता है कि शायद दूसरे कोई पाल्टी उनको ठीक तरीके से काम कर पाएगी लेकिन अभी उनको भी ये समझना चाहिए और मुझे हमेशा लगता है जैसे के राजस्तान है, दिल्ली है, मध्यप्रदेश है हर जगा पे परिवर्तन के बारे में बिजेपी को जिस तरीके से लोगों ने सपोर्ट किया तो महराष्ट के भी जो वोटर से उनको भी और एहसास देने के लिए हम ज़रूर कोशिश करेंगे कि यहाँ पे अगर कॉंग्रेस और राष्टवादी उनको पराभूत करते हुए शिवसेना, विजेपी और हमारी महायूतिश उनके आती है तो लोगों को दाम ठीक रहन रखने के लिए हो, महिला सुरक्षा के लिए हो सिंचन का सवाल है, पानी का सवाल है, राष्टहीद का सवाल है ये सब सवालों के बारे में काम करने के लिए हमें विधान सभा में बहूमत मिलना बहुत ज़रूरी है आप शुशेना के प्रवक्ता हैं, एक अलग सवाल इस तरीके का होगा के कल लेवेंद्र फनवनिज और उद्धो सब के काफी चर्चा हुई है कहीं नहीं नाराजगी महायूती से जता रहे हैं उद्धो सब क्या गुछ कहीं है उद्धो सब और पार्टी के सब ही लीडर्स सब के साथ में उद्धो जी के बहुत अच्छा संवाध है और इसलिए जो भावना होती है वो ठाकरे परिवार जो है बाला सब जो रुद्धो जी मन में एक और बाहर एक राजनिती उनका नहीं होता है इसलिए जो उनको लगा वो उन्होंने तुरन कहा कह दिया और इसलिए देवेंदर जी फटनविस और उनकी और काफी कुछ बात होगी मुझे लगता है अभी आगे क्या होगा इसके बारे में नितिन जी गड़करी उन्होंने भी सपश्टी करन दिया है अभी इसके बारे में कुछ नहीं कहूंगी हमारे पार्टी चीफ ही कहींगे महत बहुत शुक्री हमसे बात करने के लिए नीलम गोरे इन्होंने आद नमंगन पत्र जो है दाकिल कर दिया फिर से एक नई शुरुबात की पारी जो है उसके लिए तैयार है द्रमेंदर दूबे लेमन न्यूस मॉंबाई बड़िया वक्ते को और ब्रेका ब्रेके बात कुछ और खबरों के साथ जल्दान सुरूत है इन्जियो चलाना एक बात होती है एन्जियो की तर्ज पर राजमें की दल चलाना दूसरी बात है इसकी जो हवाती इंदेलिक वह वहां तक सुपर्श करने हैं महाराष्टर थोड़ा दूस है खुश तक तक ऐसे हैं जैसे मुस्मा मुसल्मान हैं माइनॉरिटीज हैं दलिट्स हैं अदिवासी से हैं इनको थोड़ा फास्ट ट्रेक के उपर ग्रोथ करने की देगे मैं गांधी से खास बाची देखिए सिर्फ लेमन न्योज पर उधवार शाम 6 बजे और राद 11 बजे समय का तॉर्चर तो सभी सहते हैं पर सिखते वहीं जो समय के साथ बहते हैं जब तारे और टेरो का कनेक्शन हो तो हर कार कुछ कहता है मेरे यानि क्रिस्टीना साइक्या के साथ देखिए तारे टेरो एंड टिप्स हर रोज लेमन न्यूज पर मेरे के बाद स्वागत है अपका सुप्रीम कोर्ट बारा सहारा प्रमुख सुप्रतो रोज को तेहार जेल भीजी जाने के बाद सुप्रतो को जेल में कोई सहुलियत नहीं मिली है सुप्रतो रोज ने जेल का खाना खाया और देराज जमीन पर सोए सुप्रिम कोर्ट ने सुप्रतो रोज को अगली सुनवाई तक के लिए तेहार जेल भेश रिया है कोर्ट का कहना है कि इस बीच अगर निवेशकू के पैसे लोटाने का कोई ठोस प्लान बताया जाएगा तो जमानत पर पुचार किया रहा सकता है वहीं एक माच को हमारे खास प्रोग्राम भवेश्यवानी में पंडित राजकुमार शर्माने सहारा प्रमुक सुब्रतो रोज के उपर भवेश्यवानी की थी जो सत सावेत हुई उन्होंने कहा था कि सहारा श्री को तेहार जेल जाना होगा आप भी सुनिए क्या कुछ कहा था पंडित राजकुमार शर्माने सूर्य की राशी में जब शनीदेव प्रवेश करेंगे शत्रू की राशी में तो क्या होगा शत्रु अपना काम करेगा शत्रुता निभाएगा इनको कारावास हो गया है उग आगे आने वाले दिनों में उस कारावास की डेंसिती बढ़ेगी हो सकता है आज लखनव में है तो कल तिहार में हो क्या बुला मैंने? आज लखनव में है तो कल तिहार में हो तो इसलिए easy going नहीं है सूर्य की राशी में जब शनीदेव प्रवेश करेंगे शत्रू की राशी में तो क्या होगा शत्रू अपना काम करेगा शत्रूता निभाएगा इनको कारावास हो गया है आगे आने वाले दिनों में उस कारावास की डेंसिटी बढ़ेगी हो सकता है आज लखनव में है तो कल तिहार में हो क्या बुला मैंने जी आज लखनव में है तो कल तिहार में हो तो इसलिए easy going नहीं है बट्यागे अनना हजार ने वीके सिंग के बीजेपी में शामल होने का स्वागत किया है अनना के मताबक अच्छे लोगों के राजनेती में आने से राजमेती साफ सुत्री होगी वहीं कायास लगाया जा रहा है कि अन्ना की सयोगी किरनवेदी भी बीजेपी में शामिल हो सकते है। मुंबई पुलिस ने एक ऐसे गिरोह का परदा फाश किया है जो मुंबई के व्यापारियों को धंकी बरे फोन करता था। मुंबई पुलिस की आंटी करप्शन सेल ने धंकी देने वाले लोगों को गिरफतार कर लिया है। बताया जा रहे हैं कि पाकिस्तान और दोबई से उगाही के लिए व्यापारियों को फोन किये जाते थे। पुलिस जांट पर पता चला है कि इस गिरोह में मुंबई के कई उद्योपती भी शामल है। राजकोट के रहया गाओं के लोगों ने राजन सरकार के खिलाफ एक बड़ी रैली निकाली। अपके कारे करताब भी थे। इस गाओं के किसानों की राजन सरकार से मांग है क्यूंकि जमीन को जलड से जलड रेगुलराइज किया जाए। पदाय जा रहा है कि रया गाउं राजकोर्ट बनपा में भी आ गया है फिर भी इस गाउं को कोई भी सुविधा नहीं मिल रही है आमाद्धी पार्टी सांदोलन में शामिल हो गई है आमाद्धी पार्टी का कहना है कि वो किसानों की लड़ाई में उनके साथ है और किसानों की हर मदद आमाद्धी पार्टी करेंगी चले तो इसी के साथ इस बुल्टन में इतना ही दीजे जाज़त नमस्कार एक बात होती है, एक बात होती है, एंजियो के तर्ज पर राजमे के अगड़ चलाना, दूसरी बात है, इसकी जो हवाती देली के वहां तर पर्श करने है, महाराश्तर थोड़ा दूज है, खुछ तक ऐसे हैं, जैसे मुसल्मान है, माइनोरिटीज हैं, दलिट्स हैं, महिंग गांधी से खास बात ची, देखिए सिर्फ लेमन्योजबर, उधवार शाम 6 बजे,